हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करने वाले हैं Negative Skin Friction के बारे में। ठीक है, Negative Skin Friction से पहले आइए एक बार हम रिवाइज कर लें कि स्किन फ्रिक्शन हम किसको समझते थे। ठीक है, हमारी ये पाइल है, ठीक है, हमारी ये पाइल है, इस पाइल के अंदर लोड आता था, लोड आता था तो लोड के अगेंस्ट में हम अल्टीमेट लोड कैरिंग कैपेसिटी कैसे फाइंड आउट करते थे, इस क्यू यू पी को कैसे फाइंड आउट करते थे कि जो भी हमारा रेजिस्टेंस मिल रहा है वो इसके सम के बराबर होता था। ठीक है, हम क्यू यू पी ही मान के चल रहे हैं। तो एक तो हमें क्या मिलता था, एंड रेजिस्टेंस मिलता था, यानी कि क्यू ई बी मिलता था। और जो इस पाइल के अगल बगल जो भी सॉइल होगी वो सॉइल भी एक फ्रिक्शन डेवलप करेगी। फ्रिक्शन डेवलप करती थी तो उसी को आप क्या बोलते थे, स्किन फ्रिक्शन बोलते थे। ठीक है, ये ग्राउंड लेवल होता था, ये होता था क्या, स्किन फ्रिक्शन होता था, जो कि ऑपोजिट डायरेक्शन में पाइल के ये फोर्स लगाता था, डेवलप करता था। ठीक है, ये आपका ग्राउंड लेवल हो गया। बट बहुत बार क्या होता है, बहुत बार क्या होता है, यहाँ पे जो सॉइल होती है ग्राउंड लेवल के जस्ट बाद जो सॉइल होती है, है ना, इसको हमने क्या नाम दिया, पहले तो लिख लें स्किन फ्रिक्शन दिया। और हमें क्या पढ़ना है, negative skin friction. Skin friction यानी कि अपवर्ड डायरेक्शन में लोड के अगेंस्ट। बट बहुत बार क्या होता है, ये जो सॉइल है, है ना, ये जो सॉइल है आपकी, यहाँ पे जो सॉइल है, बहुत बार ऐसा होता है कि इस लोडिंग के कारण ये जो सॉइल है वो भी एक ड्रैग फोर्स नीचे की ओर लगाने लगती है, नीचे की ओर लगाने लगती है। तो उस डाउनवर्ड ड्रैग फोर्स को जो कि पाइल में लग रहा है, जिसके कारण से डाउनवर्ड मूवमेंट हो रहा है आपके सराउंडिंग सॉइल का, उस पर्टिकुलर कंडीशन को आप क्या बोलते हो, Negative Skin Friction. ठीक है, अभी तक आप क्या बोल रहे थे, जो लोड के अगेंस्ट अपवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स लग रहा है फ्रिक्शन के कारण, उसको आप बोल रहे थे स्किन फ्रिक्शन। बट जब ये लोडिंग के कारण ये जो सॉइल कंप्रेस हुई, ये डाउनवर्ड ड्रैग फोर्स एक लगा रही है फ्रिक्शन के हेल्प से, एक डाउनवर्ड ड्रैग लगा रही है, उसको आप क्या बोल रहे हो, Negative skin friction. नेगेटिव क्यों? क्योंकि उस स्किन फ्रिक्शन के अपोजिट यहाँ पे एक ड्रैग फोर्स लग रहा है। ठीक है, अब ये होता क्यों होगा, इसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। अगर मैं बात करूं कि ये जो आपकी कंप्रेसिव सॉइल है अगर रिसेंटली फील्ड हुई है या फिर रिसेंटली फॉर्म्ड हुई है, तो एक रीजन ये भी हो सकता है कि रिसेंटली फील्ड के कारण भी ये एक डाउनवर्ड ड्रैग लगा रही होगी। या फिर during consolidation of soil, during consolidation of soil जो ये अर्थ फिल है वो क्या होते हैं, डाउनवर्ड मूव करते हैं, जो कि क्या करते हैं, एक फ्रिक्शन को डेवलप करते हैं पाइल के अगल बगल एक पाइल के अगल बगल फ्रिक्शन फोर्स को डेवलप करते हैं जो कि जो कि आपको क्या करता है, ये डाउनवर्ड ले जाता है। Negative Skin Friction एक और चीज से डेवलप हो सकता है due to the lowering of water table. भाई यहाँ पे कहीं पे वाटर टेबल है, वाटर टेबल नीचे आया, उसके कारण से क्या हुआ आपका इफेक्टिव स्ट्रेसेस इंक्रीज हुई, जो कि इफेक्टिव स्ट्रेसेस इंक्रीज होगी जिसके कारण क्या होगा, कंसोलिडेशन होएगा, और कंसोलिडेशन अगर होगा तो उसमें क्या होगा, आपका सेटलमेंट भी होगा। तो इन शॉर्ट अगर हम जब भी कभी भी बात करेंगे तो आपका ये जो फ्रिक्शन एक डाउनवर्ड डायरेक्शन की ओर लग रहा होगा due to loose soil, due to consolidation, due to ground water table, the downward drag force is known as negative skin friction. अगर मैं अगर मैं इसके फॉर्मूले की बात करूं तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, डाउनवर्ड डाउनवर्ड को हम एक क्या ले लेंगे, प्लस में ले लेंगे, Q U P plus Q N F लिख सकते हैं इसको, Negative Skin Friction, या फिर एन एस एफ भी लिख सकते हैं। ये किसके बराबर होगा, Q E B plus Q S F के, ठीक है ना। तो हमें हमें अगर Q U P find out करना है तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, Q E B plus Q S F minus Q N F, ठीक है। इस तरीके से आप Negative Skin Friction के केस में भी अल्टीमेट लोड को फाइंड आउट कर सकते हो। अब ये क्यू एन एफ कितना होएगा अलग अलग सॉइल के लिए। अगर मैं कोहेसिव सॉइल की बात करूं तो कोहेसिव सॉइल के लिए क्या होगा, for cohesive soil, for cohesive soil Q N F is what, Q N F is just nothing but P dot C dot L F. L F is what, ये जो लूज सॉइल आपकी जितने में आपका वो कर रही है, जितने लेंथ में आपका Negative Skin Friction लग रहा है, वो जो लूज सॉइल जितने में है उसी को आप क्या बोलोगे, एल एफ बोलोगे, या फिर depth of filling from vertically, ठीक है, जो भी आप नाम देना चाहो। ये क्या हो जाएगा आपका फॉर कोहेसिव सॉइल। अगर आप ग्रैनुलर सॉइल की बात करो, कोहेजनलेस की सॉइल की बात करो, फॉर ग्रैनुलर सॉइल, तो उस कंडीशन में आपका जो क्यू एन एफ है, क्यू एन एफ है वो क्या हो जाएगा आपका, हाफ हाफ एल एफ का स्क्वायर पी गामा के और ये एफ।
अब ये क्या क्या टर्मिनोलॉजी है इसको एक एक करके लिख लेते हैं, ठीक है। Where P is what, P is what, perimeter, perimeter of pile, ठीक है। क्या हो जाएगी? Perimeter of pile. L F is what, depth of loose soil, या फिर जो भी आपने अभी फिल किया है, जो कि वो मूव कर रहा है डाउनवर्ड, वर्टिकली डाउनवर्ड, है ना। फिल मूविंग वर्टिकली लिख देते हैं, फिल मूविंग वर्टिकली, ठीक है। सी की बात करेंगे तो सी क्या है? Cohesion of soil in zone of L F, मतलब मतलब इस जोन में जो भी सॉइल पाई जा रही है उस जोन में सॉइल का कुछ ना कुछ सी वैल्यू भी होगी, कोहेजन भी होगी, तो वो होगी आपकी सी, ठीक है। के की अगर बात करें, के की अगर हम बात करें तो ये क्या है आपका? Coefficient of coefficient of earth earth pressure, coefficient of earth pressure. अगर इसके ऑर्डर की हम बात कर लेंगे तो ये कैसा होगा? के ए, के ए और ये के पी, एक बार एक्टिव और एक बार पैसिव, ठीक है। Gamma is what? Unit weight of soil, ठीक है। Where F is what, F is what, coefficient of coefficient of friction, coefficient of friction, है ना, जो कि और कैसे लिख सकते हो आप, टेन फाइव से लिख सकते हो। तो ये रहा आपका Negative Skin Friction, ठीक है ना। ये आपको आना ही आना चाहिए इस फॉर्मूले से, इस फॉर्मूले से गेट के अंदर, ई एस ई के अंदर जितने भी स्टैंडर्ड कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, अगर Foundation Engineering के अंदर अगर Pile Foundation से न्यूमेरिकल बन रहे हैं तो इस टॉपिक से भी बनता ही बनता है, ठीक है। तो I hope आप लोग को समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, thank you very much.